Inter-State Border Disputes. State बनने से पहले हम सब जंगल में रहते थे। जंगल में हर ट्राइब का एक कोर एरिया होता था जहाँ पे वो सब बस्ती वाले रहते थे। हंटिंग के लिए जानवर खुद तो चल के आएगा नहीं यहाँ पे, मुझे मार लो। हंटिंग, ग्रेजिंग, शिफ्टिंग कल्टीवेशन, इन सब के लिए आपको कोर एरिया से दूर जंगल में जाना पड़ेगा। बट जंगल सबका घर है, आपका भी, बाकी ट्राइब्स का भी, जानवरों का भी। जंगल में जाके हंटिंग करने का आपको अधिकार है, लेकिन आप जंगल को ओन नहीं करते हो, आप उसके मालिक नहीं हो, हालाँकि वहाँ जाने का आपको अधिकार है। हाईवे पे, ढाबे पे जाके खाना खाने का आपको अधिकार है, आप उसके ओनर नहीं हो, लेकिन खाना खाने का आपको अधिकार है, बाकी लोगों को भी है। ऐसे जंगल में हंटिंग करने का अधिकार आपको भी है, बाकी लोगों को भी है। तो कोर एरिया में और कोई नहीं आएगा, सही बात है, लेकिन पेरिफेरल एरिया में आप भी जाओगे, बाकी लोग भी जाएंगे। ब्रिटिशर्स अपने साथ मॉडर्न कंसेप्ट ऑफ बॉर्डर्स लाए ज़मीन पे कब्जा करने के लिए। जैसे अगर कोई बहुत बड़ा इलाका है, उसका मैप बना के ब्रिटिशर्स ने लाइन खींची दी मैप के ऊपर कि भी ये इलाका असम का है, ये इलाका अरुणाचल का है। जब इस तरह से कोई डिवीजन कर दोगे तो फिर आप ओनरशिप तय कर रहे हो कि ये सारी ज़मीन असम की है, ये सारी ज़मीन सिर्फ अरुणाचल की है। पहले क्या होता था कि ये जंगल दोनों का है, अब क्या होगा कि ये जंगल सिर्फ एक का ही है, बाकी ये वाला जंगल किसी और का है। जो ओवरलैप पहले होता था, टॉलरेंस पहले होती थी, वो अब नहीं रही, क्योंकि ज़मीन का बंटवारा कर दिया गया। इसीलिए फिर Inter-State Border Disputes शुरू हो गए, जो आज भी चल रहे हैं। तो हमें क्या करना चाहिए? क्या हमें बॉर्डर्स मिटा देने चाहिए? नहीं। देखो, एडमिनिस्ट्रेटिव रीजंस के लिए मॉडर्न बॉर्डर्स एक नेसेसिटी बन चुके हैं, लेकिन मॉडर्न मॉडर्न बॉर्डर्स बना देने का मतलब ये नहीं है कि लोगों का ज़मीन के साथ रिश्ता तोड़ दिया जाए। दोनों चीज़ें कोएग्जिस्ट कर सकती हैं। For example, free movement regime Myanmar के साथ। देखो, 1826 में ट्रीटी ऑफ यंडोबो के तहत फर्स्ट एंग्लो बर्मीज वॉर ख़त्म हुआ और ब्रिटिशर्स ने इंडिया म्यांमार बॉर्डर ये जो है अप्रॉक्सीमेटली इस तरह से बना दिया। लेकिन ये थे घने जंगल, अब ट्राइब्स को इधर उधर जाना है, कई ट्राइब्स के बीच में आपस में दोस्ती भी थी, उनको इधर उधर जाना होता था फॉर वेरियस रीजंस। तो इसलिए 2018 में सरकार ने फ्री मूवमेंट रिजीम शुरू करी, जिसके तहत इंडिया के लोग म्यांमार में और म्यांमार के लोग इंडिया में बिना किसी वीज़ा के जा सकते थे 16 किलोमीटर तक। हालांकि सितंबर 2022 में इसको रोका गया।
राइट। तो दूसरी कंट्री के साथ था इसलिए हमें इस चीज़ को रोकना पड़ा, लेकिन विद इन इंडिया तो हम इतनी टॉलरेंस रख सकते हैं ना कि एक स्टेट के लोग दूसरी स्टेट में आराम से आ जा सकें, राइट। तो इसलिए मॉडर्न बॉर्डर्स ज़रूरी ज़रूर हैं, बट इनका ये मतलब नहीं है कि हम अपना ट्रेडिशनल आइडिया ऑफ टेरिटरी छोड़ दें। Prelims के लिए पता होना चाहिए कि कौन सी जगह किन स्टेट्स के बीच में डिस्प्यूटेड है। सरचू लद्दाख और हिमाचल के बीच, परवानू हिमाचल और हरियाणा, चंडीगढ़ पंजाब और हरियाणा, मानगढ़ हिल्स राजस्थान और गुजरात, बेलगांव कर्नाटक में आता है, महाराष्ट्र क्लेम करता है, कसरगोड केरला में आता है, कर्नाटका क्लेम करता है, कनिका सैंड्स आइलैंड उड़ीसा में आता है, वेस्ट बंगाल कुछ टाइम पहले क्लेम करता था, और नॉर्थ ईस्ट में मल्टीपल डिस्प्यूट्स हैं। सरचू मनाली हाईवे पे आता है लद्दाख और हिमाचल के बीच में। ये एक फेमस कैंपिंग साइट है। परवानू हिमाचल के सोलन डिस्ट्रिक्ट में आता है, लेकिन आरोप है कि हिमाचल ने हरियाणा के भी कुछ हिस्से पे कब्जा कर रखा है। चंडीगढ़ एक यूनियन टेरिटरी है और पंजाब और हरियाणा दोनों की कैपिटल है। अक्सर पंजाब कहता है कि पूरा चंडीगढ़ उसके पास होना चाहिए, हरियाणा कहता है उसके पास होना चाहिए, और चंडीगढ़ कहता है कि उसको एक इंडिपेंडेंट असेंबली चाहिए जैसे दिल्ली और पुडुचेरी के पास है, उसे इन दोनों की कैपिटल बन के नहीं रहना है। मानगढ़ हिल्स गुजरात और राजस्थान के बॉर्डर पे है बिल्कुल, ये राजस्थान ये गुजरात। आ, ये एक चीज़ के लिए और न्यूज़ में था कि 1913 में यहाँ ब्रिटिशर्स ने डेढ़ हज़ार लोगों का मैसेकर किया था, आ, कुछ कुछ वैसे ही जैसे जलियांवाला बाग में हुआ था। कसरगोड, आ, कसरगोड में मैक्सिमम मलयालम स्पीकिंग पीपल हैं, तो इसलिए लिंग्विस्टिक रीऑर्गेनाइजेशन के तहत कसरगोड को केरला में इंक्लूड किया गया था। बेलगांव, बेलगांव देखो, बेलगांव जो है यहाँ पे ये कर्नाटका में है, बट महाराष्ट्र इसको क्लेम करता है क्योंकि यहाँ पे कई मराठी स्पीकिंग लोग भी हैं, लेकिन मेजॉरिटी में क्योंकि कन्नड़ स्पीकिंग है इसलिए ये कर्नाटका में रखा गया था इसको। And you must also know कि Belgaum is a winter capital of Karnataka. Karnataka assembly का विंटर सेशन दिसंबर में बेलगांव में होता है। जैसे हिमाचल का विंटर कैपिटल धर्मशाला है, उत्तराखंड का देहरादून, इस तरह से। ठीक, महाराष्ट्र की विंटर कैपिटल नागपुर है।
बेलगांव आपने और भी अपने हिस्ट्री किताब में पढ़ा होगा कि बाल गंगाधर तिलक ने अपनी फर्स्ट होम रूल लीग शुरू करी थी अप्रैल 1970 1916 में बेलगांव से। और कांग्रेस का 1924 का बेलगांव सेशन इसलिए भी स्पेशल था क्योंकि अकेला ऐसा सेशन था जिसमें गांधी जी प्रेसिडेंट थे कांग्रेस के। Kanika Sands Island, Kanika Sands Island, देखो उड़ीसा में यहाँ पे एक नदी है धमरा नदी, ये आप नोट कर लेना, ये मैंने PDF में नहीं दिया है। उड़ीसा में दो नदियाँ बहती हैं, ब्राह्मणी और बैतरणी। ब्राह्मणी और बैतरणी नदी मिलके बनती है धमरा नदी। ये धमरा नदी आ रही है। यहाँ पे है गहिरमाता मरीन सेंचुरी, ये है भीतरकनिका नेशनल पार्क, और यहाँ पे है कनिका सैंड्स आइलैंड। और कभी न्यूज़ में आता ना अब्दुल कलाम आइलैंड, जहाँ पे मिसाइल टेस्टिंग वगैरह होती है, वो यहाँ पे है। ये सारा उड़ीसा का इलाका है। अब बात यह है कि उड़ीसा से थोड़ा सा ऊपर जाओगे तो आता है वेस्ट बंगाल। वेस्ट बंगाल में है कोलकाता पोर्ट। अब काफ़ी बड़े शिप्स जो होते हैं वो कोलकाता पोर्ट तक नहीं जा पाते हैं क्योंकि वो ज़्यादा गहरा नहीं है। तो सरकार ने कुछ टाइम पहले कहा था कि जो काफ़ी बड़े शिप्स होते हैं वो कनिका आइलैंड पे आके यहाँ पे सामान ऑफलोड कर सकते हैं एंड यहाँ से छोटे शिप्स में सामान कोलकाता पोर्ट जा सकता है। पहले ही सिस्टम बना हुआ था, बट फिर यहाँ पे उड़ीसा ने प्रोटेस्ट किया कि भी क्योंकि पूरा इलाका उड़ीसा का है तो ये आइलैंड का जो पोर्ट है ये पारादीप पोर्ट के पास आना चाहिए। तो सरकार ने इस चीज़ को फिर बाद में हाँ कर दी थी, तो इसलिए ये चीज़ पूरी न्यूज़ में थी। तो आपको पता होना चाहिए कि कनिका सैंड्स आइलैंड कहाँ पे है, ये उड़ीसा में है और आसपास की जगह हैं Bhitarkanika national park, Gahirmatha sanctuary, Abdul Kalam island. Abdul Kalam island को व्हीलर आइलैंड भी कहते थे पहले। अक्सर इंडिया की मिसाइल टेस्ट्स यहीं पे होती हैं। मेंस में क्वेश्चन आ सकता है कि Inter-State Border Disputes का रीज़न क्या है, negative impact, constitutional mechanism in disputes को सॉल्व करने के लिए और क्या वे फॉरवर्ड होना चाहिए। रीजंस में आप देख सकते हो हिस्टोरिकल, जोग्राफिकल और पॉलिटिकल रीजंस। पॉलिटिकल बहुत ऑब्वियस सी बात है कि पॉलिटिशियंस अपने मतलब के लिए लोगों को प्रोवोक करते रहते हैं ताकि लोग असली मुद्दों असली मुद्दे ना उठाएं और इन्हीं चीज़ों में उलझे रहें। जोग्राफिकल रीज़न, देखो रिवर्स वगैरह शिफ्ट होती रहती हैं, कई बार फॉरेस्ट बहुत थिक होते हैं तो आप प्रैक्टिकली वहाँ पे आके सर्वे नहीं कर सकते हो। दूसरी बात, हिस्टोरिकली सोचो, जब आपने बाउंड्रीज बनाई होंगी तो कुछ ट्राइब्स किसी इलाके में आती होंगी, बट जिस टाइम सर्वेयर वहाँ पे गए उस टाइम वहाँ पे कोई ट्राइब्स तो हर जगह खड़ी नहीं होती थी। ट्राइब्स को तो ये पता भी हम इस इलाके में जाते रहते हैं, बट हर हर समय तो ट्राइब्स वहाँ पे नहीं खड़ी रहेंगी ना। तो कौन सी ट्राइब्स कहाँ कहाँ पे आती हैं, किस सीज़न में कितना उनका स्कोप रहता है, कहाँ मूवमेंट का, ये सब चीज़ें नहीं पता चल सकती हैं। तो टेरेन की वजह से, थिक फॉरेस्ट की वजह से प्रैक्टिकली बहुत सारी दिक्कतें आती हैं जो कि नेचुरल से जोग्राफिकल रीजंस हैं।
और सबसे इम्पॉर्टेंट है हिस्टोरिकल रीज़न। जैसा पहले बताया था कि ब्रिटिशर्स ज़मीन पे कब्जा करने के लिए बाउंड्रीज बना देते थे कि भी हमने इतनी जगह पे कब्जा कर लिया, ये सारा इलाका हमारा हो गया, फिर हमने थोड़ा और कब्जा कर लिया, फिर बाउंड्री बना दी, ये इलाका भी हमारा हो गया। वो लोगों का ध्यान नहीं रखते थे कि लोगों का उनकी ज़मीन के साथ क्या नाता है, उस चीज़ की उनको कोई परवाह नहीं थी। तो इस हिसाब से धीरे धीरे 200 साल में ब्रिटिशर्स ने इंडिया में बहुत सारी बाउंड्रीज़ बना दी, डिस्ट्रिक्ट की बाउंड्रीज़, स्टेट्स की बाउंड्रीज़, इस तरह से। अब 1956 में जब हमने स्टेट्स को रीऑर्गेनाइज किया लिंग्विस्टिक बेसिस पे, officially it was not linguistic basis obviously, but जो भी है, मतलब हमने रीऑर्गेनाइज किया था, तो उस समय भी हमने वही बाउंड्रीज यूज़ करी थी जो ब्रिटिशर्स ने बनाई थी, राइट। क्यों हमने ऐसा क्यों किया? देखो, आज आपके पास जीपीएस मैप, डिजिटल मैप्स, बहुत सारी चीज़ें हैं, उस समय तो कुछ भी नहीं था। आप सोचो, आप कलेक्टर बनना चाहते हो, आप आज़ाद भारत में 1956 में कलेक्टर हो, आपके पास क्या गूगल मैप्स था उस टाइम? आपके पास आपकी डिस्ट्रिक्ट का एक मैप था, वो भी जो किसी ने शायद हाथ से बनाया था। तो आप वहाँ पे गाड़ी से, सड़क से जाके सारी चीज़ें दोबारा सर्वे नहीं करवा सकते हो, रिसोर्सेज ही नहीं थे उस समय, ये सब चीज़ें एग्जिस्ट ही नहीं करती थी। आप तो इतना ज़रूर कर सकते थे कि भी मेरी डिस्ट्रिक्ट में मैक्सिमम लोग कौन सी लैंग्वेज बोलते हैं सेंसस के हिसाब से या और सोर्सेज के थ्रू, तो उस हिसाब से बता सकते हो कि भी ये डिस्ट्रिक्ट लेटर से कर्नाटका में आएगी या महाराष्ट्र में आएगी, इस तरह के डिसीजंस आप ले सकते थे। आप ये रिकमेंडेशन भेज सकते हो सरकार को, लेकिन दोबारा सर्वे करवाना एक एक चीज़ का ऑन द ग्राउंड, रिसोर्सेज ही नहीं थे। सैटेलाइट तो बहुत बाद में आई हैं, आज तो झट से खोल के देख लेते हैं कौन सा मैप कहाँ पे है, बिल्कुल राइट। तो ये कुछ हिस्टोरिकल रीजंस थे। अच्छा, अगर क्वेश्चन स्पेसिफिकली असम के बारे में पूछा जाए कि असम या नॉर्थ ईस्ट में इतने ज़्यादा डिस्प्यूट्स क्यों हैं, तो उसमें हम दो तीन पॉइंट्स और भी लिख सकते हो। जैसा कि हमने क्लास 63 मेंस में देखा था कि लगभग सभी स्टेट्स नॉर्थ ईस्ट के त्रिपुरा और मणिपुर को छोड़ के असम में से ही बनाए गए थे। अगर आप असम में से ही बाकी स्टेट्स क्रिएट कर रहे हो तो वो दिक्कतें आएंगी ना कि आप बाउंड्री खींच रहे हो, उस बाउंड्री में थिक फॉरेस्ट था, रिवर्स चेंज हो रही हैं, राइट। तो क्योंकि बहुत सारे स्टेट्स, चार स्टेट्स असम में से बनाए गए थे, बाउंड्रीज रीड्रॉ करी गई थी, इसलिए कुछ डिस्प्यूट आएंगे। क्योंकि जैसे समझाया था कि एक कॉमन एरिया है, वहाँ पे ये वाले स्टेट के ट्राइब्स बोलेंगी हम भी यहाँ आते थे, यहाँ की ट्राइब्स भी बोलेंगी, क्योंकि पहले एरिया के दो दो मालिक होते थे, नॉट एग्जैक्टली मालिक बट हक था अलग अलग ट्राइब्स को आने का। अब अगर आप मॉडर्न तरीके से बाउंड्री खींच रहे हो तो कोई ना कोई ट्राइब तो नाराज़ होगी होगी, है ना। तो इसलिए ये एक नेचुरल सी बात है कि यहाँ पे ये डिस्प्यूट्स हैं। बट हाँ, डिस्प्यूट्स होने का मतलब ये नहीं कि हम उनको इतना सीरियसली लें कि कोई बहुत बड़ी चीज़ में कैजुअलिटीज़ वगैरह हों। हमें उन डिस्प्यूट्स को थोड़ा सॉल्व करने की कोशिश करनी चाहिए। पॉलिटिशियंस को आग में घी नहीं डालना चाहिए, बल्कि लोगों को समझाना चाहिए कि हम इसका आसान सोल्यूशन निकाल सकते हैं।
ठीक है, असम की वाली चीज़ हो गई। दूसरा, असम में डिस्प्यूट्स होने का दूसरा रीज़न ये भी है कि जैसे मैंने शायद Prelims में आपको एक बार बताया था ये वाली बात कि देखो नॉर्थ ईस्ट में जाने के लिए ना ये जो चिकन नेक कॉरिडोर है, यहाँ पे वेस्ट बंगाल है, ये सारा वेस्ट बंगाल का इलाका है। आपको सिक्किम में जाना है तो वेस्ट बंगाल के थ्रू जाना है, नॉर्थ ईस्ट में कहीं भी जाना है तो वेस्ट बंगाल से आप पहले असम में जाओगे, असम के बाद ही आप किसी भी बाकी स्टेट में जा पाओगे, राइट। तो अगर आपको नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा कहीं पे भी जाना है, असम के थ्रू जाओगे। अब क्योंकि असम के लगभग इन सबके साथ थोड़े थोड़े डिस्प्यूट्स हैं, तो बीच बीच में कई बार असम इकोनॉमिक ब्लॉकेड लगा के यहाँ पे माल की आवाजाही को रोक देता है, जिसकी वजह से यहाँ के लोग फिर और भी खफा हो जाते हैं। यहाँ पे vegetable prices, fuel prices, petrol के प्राइसेस, बहुत सारी चीज़ें शॉर्ट हो जाती हैं, तो इसलिए फिर वो डिस्प्यूट्स और ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो एक्सेसिबिलिटी का भी एक इशू है कि सभी स्टेट्स में आप सिर्फ असम के थ्रू ही जा सकते हो। तो ये कुछ दो तीन पॉइंट हैं जो कि नॉर्थ ईस्ट स्पेसिफिक है। दूसरा, हमने कहा कि जो ट्राइब्स वाला सीन है कि एक इलाके में बहुत सारी ट्राइब्स का हक है, तो ये नॉर्थ ईस्ट में ज़्यादा है क्योंकि वहाँ पे थिक फॉरेस्ट ज़्यादा हैं, ट्राइब्स ज़्यादा हैं, ठीक है। बाकी स्टेट्स इंडिया में इतना ज़्यादा थिक फॉरेस्ट वगैरह नहीं है, तो इसलिए ये डिस्प्यूट्स इस इलाके में थोड़े ज़्यादा हैं। Inter-State Border Disputes का इम्पैक्ट क्या होता है? इकोनॉमिक इम्पैक्ट। आप एक सेकंड के लिए सोचो कि आपको एक घर खरीदना है, क्या आप कभी भी वो वाला घर खरीदोगे जिसमें ऑलरेडी दो भाइयों के बीच में डिस्प्यूट चल रहा है? वो तो पैसे फंसाने वाली बात है ना। तो डिस्प्यूटेड प्रॉपर्टी पे कोई भी नहीं जाना चाहता है। उसी तरह ना तो सरकार ना ही कोई कंपनी डिस्प्यूटेड जगहों पे इन्वेस्ट करती है। जैसे न्यूज़ देखो, असम नागालैंड में के बॉर्डर पे कोई विलेज है, वहाँ पे आज तक बिजली नहीं आई, ठीक है, ये फरवरी 2023 की न्यूज़ है। जब वहाँ पे डेवलपमेंट नहीं होगी तो लोगों को थोड़ी नाराज़गी आएगी लोगों के अंदर कि यार हमारे एरिया में तो डेवलपमेंट नहीं होती और जैसी बॉर्डर पार करो तो उस तरफ तो बहुत डेवलपमेंट है। तो लोगों के अंदर रीजनलिज्म की फीलिंग्स स्ट्रांग होती हैं। जब ये रीजनलिज्म की फीलिंग्स और स्ट्रांग होंगी धीरे धीरे, तो ये रीजनलिज्म नफ़रत में बदल जाएगा। लोग दूसरे स्टेट के लोगों से नफ़रत करने लगेंगे। अगर दूसरे स्टेट के लोग यहाँ आ गए तो उनके साथ हाथापाई वगैरह हो सकती है, डिविजन्स होते हैं। जब ये नफ़रत बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, लोग रैलीज़ निकालते हैं, प्रोटेस्ट करते हैं, तब भी कोई नहीं सुनता, तो लोग फिर हथियार उठा लेते हैं। जब लोग हथियार उठाते हैं तो सरकार उनसे कहती है कि आप लोग हथियार छोड़ दो, हम आपकी बात सुनेंगे, अब ज़रूर सुनेंगे, राइट। सेपरेटिज्म, जब हथियार उठाने के बाद भी सरकारें कई बार नहीं सुनती हैं, लोगों के हिसाब से सॉल्यूशंस नहीं आते हैं, तो कुछ लोग मौका देखते हैं और इंडिया में सेपरेटिज्म को बढ़ाते हैं। वो लोग ये कहते हैं कि हमें अपना अलग देश बना लेना चाहिए। तो सेक्सेशनिस्ट टेंडेंसीज को एंटी सोशल एलिमेंट्स प्रमोट करते हैं।
और जब लोगों के पास बहुत सारे हथियार होंगे एंड लोगों का नेशनलिज्म लोगों के अंदर बिल्कुल नहीं होगा, तो अल्टीमेटली क्या होगा, वायलेंस हुआ करेगा बार बार। जितना ज़्यादा वायलेंस होगा उतनी ज़्यादा फिर कैजुअलिटीज़ होंगी। ऐसा कई बार न्यूज़ में आ चुका है कि नॉर्थ ईस्ट में बॉर्डर्स पे कई कैजुअलिटीज़ हुई हैं। अच्छा, कॉन्स्टिट्यूशनल मैकेनिज्म्स क्या हैं ऐसे डिस्प्यूट्स को सॉल्व करने के लिए? अब मान लो एग्जाम में बैठे हुए हो, आपको दिमाग में नहीं आ रहा यार क्या सोल्यूशन हो सकता है इस चीज़ का, या कॉन्स्टिट्यूशनल यार आर्टिकल नहीं ध्यान आ रहा मुझे, तो अब मैं क्या आर्टिकल कहाँ से ध्यान करूँ, हैं नौ मिनट हैं, क्या क्या सोचूं, क्या क्या लिखूँ, तो घबराए मत करा करो। कॉन्स्टिट्यूशन का काम क्या होता है, पिछली क्लास में पढ़ा था हमने, सबसे बेसिक काम होता है सेपरेशन ऑफ पावर। कॉन्स्टिट्यूशन तीन में लेजिस्लेचर, जुडिशरी और एग्जीक्यूटिव में, अभी आंसर मत पढ़ो, मेरी बात सुनो, लेजिस्लेचर, जुडिशरी, एग्जीक्यूटिव में पावर्स को बांटता है। तो अगर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कॉन्स्टिट्यूशनल मैकेनिज्म, यानी कि मुझे ऐसे सोचना है कि लेजिस्लेचर किस तरह से Inter-State Border Disputes को सॉल्व कर सकता है। पार्लियामेंट सॉल्व कर सकती है क्या? हाँ, पॉसिबिलिटी तो है। अब मुझे ध्यान आ गया कि आर्टिकल थ्री कहता है कि पार्लियामेंट अपने हिसाब से बॉर्डर्स को इधर उधर कर सकती है। आ गया ना पॉइंट। फिर आर्टिकल में अपने आप ध्यान आ जाएगा। आर्टिकल ना भी ध्यान आए तो आप सिंपली लिख सकते हो कि कॉन्स्टिट्यूशन पार्लियामेंट को ये पावर्स देता है। लैंग्वेज इस तरह से शुरू करो अपनी पेपर के अंदर, ठीक है ना। अच्छा, जुडिशरी, हाँ जुडिशरी बिल्कुल, क्योंकि Inter-State Disputes को सुप्रीम कोर्ट सुन सकता है, ये सुप्रीम कोर्ट की ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन है, आर्टिकल 131, ठीक है। अ, तीसरा होता है एग्जीक्यूटिव, सरकार। सरकार कुछ कर सकती है? हाँ बिल्कुल भाई, अगर, अम, एक और दो, दो स्टेट्स के बीच में डिस्प्यूट है तो इन दोनों स्टेट्स की कुछ सरकारें होंगी, एग्जीक्यूटिव की बात कर रहे हैं हम, गवर्नमेंट्स होंगी इनकी, और ऊपर सेंटर है, तो सेंट्रल गवर्नमेंट और ये दोनों स्टेट की गवर्नमेंट अगर आपस में बैठ के सुलझाएं कोई मामला तो सुलझ सकता है ना। तो इन चीज़ों के लिए हमने एक वो बना रखी है council, inter state council, article 263, ठीक है। तो इस तरह से एग्जाम में आपको रटना नहीं है, सोचो कॉन्स्टिट्यूशन वर्ड आ गया तो घबराओ मत कि मुझे आर्टिकल नहीं आते। आप सोचो कॉन्स्टिट्यूशन का पर्पस क्या है, क्या तीन ऑर्गन्स हैं, वो किस तरह से काम कर सकते हैं। वे फॉरवर्ड, सबसे पहले एक अच्छे IAS ऑफिसर की पहचान ये होती है कि बेशक वो चीज़ों का सोल्यूशन ना निकाल पाए, लेकिन जो भी प्रभावित पार्टीज़ होती हैं उनकी बात को ध्यान से सुनना बहुत ज़रूरी है। लोगों की अगर बात ध्यान से सुन भी ली जाए ना, तो भी लोगों में सेटिस्फैक्शन होता है कि यार इतने बड़े अफसर ने कम से कम हमारी बात समझी है। चाहे आप सोल्यूशन ना निकाल पाओ, आपकी अलग मजबूरियाँ होंगी, लेकिन सुनो ज़रूर सबकी। तो इसीलिए कोई भी डिस्प्यूट होता है, सबसे पहले सभी स्टेक होल्डर्स के सारे ग्रीवेंसेस को ढंग से सुनो और समझो कि एक्चुअली में इस का कोर इशू क्या है, ये प्रॉब्लम हुई ही क्यों, तब आप समझ पाओगे कि इसकी क्या सोल्यूशन निकाल सकते हैं। फिर दूसरी बात ये, जब समझ जाओगे कि हाँ भाई क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं, उसके बाद ये नहीं प्रॉब्लम है तो भाई ये तो कोर्ट देखेगा भी, हम इसमें क्या करें, नहीं। देखो कोर्ट में दो पार्टीज़ होती हैं, एक पार्टी जीतती है, दूसरी पार्टी हारती है। जब भी कोई पार्टी हारती है तो हार कोई बर्दाश्त नहीं करना चाहता, फिर लोग पॉलिटिकल प्रेशर डालेंगे, प्रोटेस्ट करेंगे, तो अल्टीमेटली सोल्यूशन नहीं निकलता। इसलिए बड़े मुद्दों का सोल्यूशन कभी कोर्ट्स नहीं निकाल सकते हैं। बड़े मुद्दों का सोल्यूशन पॉलिटिकल सोल्यूशन होना चाहिए, यानी कि सभी स्टेक होल्डर्स की रजामंदी से कोई सोल्यूशन होना चाहिए। अब आप ये कहोगे सर ऐसे कैसे हो जाएगा, अगर दो पार्टीज़ हैं तो फैसला तो किसी एक के हक में ही आएगा ना, ये थोड़ी ना कि दोनों हैप्पी हो जाएं। हो सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे आप बात कर रहे हो किसी एक पर्टिकुलर एरिया की, एक एरिया डिस्प्यूटेड है, वर्ल्ड कप का मैच नहीं है कि ट्रॉफी एक को ही मिलेगी, मैच ड्रॉ करो यार। यहाँ पे अगर एक बहुत बड़ा एरिया है तो कुछ एरिया एक स्टेट को दो, कुछ एरिया दूसरे स्टेट को दो, यानी कि गिव एंड टेक अप्रोच अपनाओ। ऐसा मत कहो कि हाँ यार हम तो चाहते हैं कि ये स्टेट सही बोल रहा है, वो स्टेट सही बोल रहा है, इस तरह से नहीं। It is not a zero sum game कि एक ज़ीरो होगा और दूसरे को एक विनर एक लूज़र, विनर लूज़र वाली बात नहीं है यहाँ पे। जब आप ऐसा कोई सोल्यूशन निकाल लोगे गिव एंड टेक अप्रोच से, तो उसके बाद उस बॉर्डर्स को डिमार्केट करोगे। जब बाउंड्रीज को डिमार्केट करोगे तो इंश्योर करो कि लोगों की डिस्प्लेसमेंट ना हो, क्योंकि लोग कई सदियों से उनके पूर्वज एक जगह पे रह रही हैं, ऐसे कैसे कोई अपने पूर्वजों की ज़मीन छोड़ के चला जाएगा, नहीं जा सकता ना। इसलिए लोगों का डिस्प्लेसमेंट कभी नहीं करना चाहिए, मतलब एकदम लास्ट पॉसिबिलिटी होनी चाहिए, जब कुछ और ना सोल्यूशन बचे तब होना चाहिए ये लोगों का डिस्प्लेसमेंट। एंड सबसे बड़ी बात, बॉर्डर्स को इरेलीवेंट बना दो ना यार। ये कोई इंडिया पाकिस्तान के बॉर्डर की बात नहीं कर रहे हैं, हम सब इंडियंस हैं, सब साथ में रहते हैं, ठीक है। तो बॉर्डर्स बॉर्डर्स क्या इतना लगा रखा है, बॉर्डर्स को इरेलीवेंट बना दो, पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट बढ़ा के। जब हमने दूसरे देश के साथ फ्री मूवमेंट रिजीम तक चालू कर दी थी, तो विद इन इंडिया ये सब चीज़ें इतनी मुश्किल नहीं होनी चाहिए। एंड सबसे बड़ी बात कि ये सारा मुद्दा उठा ही क्यों, क्योंकि कहीं ना कहीं लोगों का उनकी ज़मीन के साथ जो ट्रेडिशनल रिलेशन था, कल्चरल रिलेशन था, वो डिस्टर्ब हुआ। इसलिए अगर आप लोगों के कल्चर को डिस्टर्ब नहीं करोगे तो फिर लोग भी प्रोटेस्ट नहीं करेंगे। इसलिए इंश्योर करो कि लोगों के कल्चरल राइट्स जैसे पहले थे वैसे ही चलते रहें। और सबसे बड़ी बात, एक बार यहाँ पे क्लिक करना तो ये वीडियो खुलेगी छोटी सी, चक दे इंडिया वाला सीन है। परमानेंट सोल्यूशन, परमानेंट सोल्यूशन क्या है कि स्टेट्स स्टेट्स क्या लगा रखा है, हमेशा बोलो who are you, I am Indian. Don't say मैं हरियाणा से हूँ, पंजाब से हूँ, महाराष्ट्र से हूँ, बोलो I am Indian, simple. आपकी पहचान इंडियन है ना कि स्टेट की।
कंक्लूजन, देखो स्टेट्स को समझना चाहिए पीसफुल को एग्जिस्टेंस की अहमियत। लड़ाई झगड़े में कोई भी प्रोग्रेस नहीं कर पाता है। स्टेट्स को आपस में सुलह करके मसले सुलझा लेने चाहिए। ध्यान रखो कि हम अपने फ्रेंड्स बदल सकते हैं लेकिन नेबर्स नहीं बदल सकते। पड़ोसी स्टेट आप नहीं बदल सकते हो, आपको एडजस्ट करना पड़ेगा, राइट। तो और एडजस्टमेंट तब होती है जब कन्फ्रंट मत करो, लड़ाई झगड़े मत करो, कंसल्ट करो, सभी स्टेक होल्डर्स को बिठाओ, कंसल्टेशन करो, उसके बाद डिस्प्यूट्स को सॉल्व करो। और कितनी हैरानी की बात है कि सारा मुद्दा इसलिए ओरिजिनेट हुआ था क्योंकि ब्रिटिशर्स ने धीरे धीरे कब्जा कर करके बॉर्डर्स खींचे थे और यूरोप के अंदर के जो इंटरनल बॉर्डर्स हैं, उनके इन कंट्रीज़ के बीच के जो बॉर्डर्स हैं वो तो यूरोप ने इरेलीवेंट बना दिए हैं, शेंजन एरिया बना के, कि वहाँ पे आप एक देश से दूसरे देश में बड़ी आसानी से जा सकते हो, है ना। वो इंटरनेशनल बॉर्डर्स हैं, वो लोग आसानी से क्रॉस कर लेते हैं, और यहाँ पे हम विद इन इंडिया जो बॉर्डर्स हैं उनके ऊपर बैठ के हम लड़ाई कर रहे हैं। जैसे अक्सर न्यूज़ में आता रहता है कि नॉर्थ ईस्ट में Inter-State Border पर लड़ाइयाँ हो रही हैं, लोगों को दिक्कतें हो रही हैं, ब्लॉकेड लगाया जा रहा है, जैसे किसी और देश में उन्होंने ब्लॉकेड लगा दिया हो, राइट। हमें इन चीज़ों से कुछ सीखना चाहिए। इंटरव्यू। आज भारत चाँद पे पहुँच चुका है, चाँद की ज़मीन पे हमारी नज़र है और धरती की ज़मीन पे हम लड़ रहे हैं, हमारे स्टेट्स आपस में लड़ रहे हैं। क्यों ना हम सैटेलाइट टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके अपने लैंड बॉर्डर डिस्प्यूट सॉल्व कर लें। आ, सर आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, हम चाँद पे तो पंद्रह साल पहले ही पहुँच गए थे और हमने गूगल मैप जैसे डिजिटल मैप्स भी बनाने शुरू कर दिए थे पंद्रह साल पहले, लेकिन आज तक हम इन डिस्प्यूट्स को सॉल्व नहीं कर पाए हैं। सर उसका रीज़न है कि जो सैटेलाइट टेक्नोलॉजी है वो सिर्फ हमारी एक लिमिट तक ही हेल्प कर सकती है, वो हमें डिस्प्यूटेड एरिया की सिर्फ फ़ोटो दे सकती है, लेकिन वो लैंड है किसका ये वो हमें नहीं बता सकती। तो पुराने ज़माने में जब हमें पेपर के मैप यूज़ करने पड़ते थे उससे तो बेटर है ये टेक्नोलॉजी, लेकिन हिस्टोरिकली जो लोग क्लेम करते हैं कि ये लैंड हमारा रहा है, ये लैंड किसी और का नहीं हमारा है, उस तरह के डिस्प्यूट्स को हम फ़ोटो के थ्रू सॉल्व नहीं कर सकते। उसके लिए ज़रूरी है कि हम सभी स्टेक होल्डर्स को एक जगह बिठाएँ और सलाह मशवरा करके कॉम्प्रोमाइज़ वाली सिचुएशन में सभी पार्टीज़ कुछ कुछ कॉम्प्रोमाइज़ करें और उस चीज़ का सोल्यूशन निकाला जाए। यही इसका सर एकमात्र उपाय है।
आप में से जिनको नहीं पता मैं बता दूं कि जिस तरह से गूगल मैप्स है, गूगल मैप्स की तरह ही इंडिया का एक भुवन सिस्टम है जिसमें हमारी सैटेलाइट्स हमारे भारत देश की खूब अच्छी तरह डिटेल में फ़ोटोज़ लेती हैं, जो बहुत ही क्लियर फ़ोटोज़ होती हैं, हाई रेजोल्यूशन फ़ोटोज़, उनको सिर्फ मिलिट्री को दिया जाता है और बाकी नॉर्मल फ़ोटोज़ को आम जनता को दिया जाता है, जैसे हम गूगल मैप्स के थ्रू यूज़ करते हैं। दूसरी बात ये कि इंडिया ने अपना नेशनल फ्लैग मून के साउथ पोल पे 2023 में नहीं बल्कि 2008 में ही पहुंचा दिया था। इंडिया साउथ पोल पे अपना झंडा लहरा चुका है 2008 में चंद्रयान वन के थ्रू। इंटरव्यू के टॉपिक में मैंने ये वाला क्वेश्चन इसलिए डाला था क्योंकि रिसेंटली न्यूज़ आई थी कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने स्टेट्स को बोला है कि वो सैटेलाइट मैप का यूज़ करके डिस्प्यूट्स को सॉल्व करें। तो देखो, एक ऑर्गेनाइजेशन है गवर्नमेंट की, North Eastern Space Application Centre, इसे वर्ष 2000 में स्टार्ट किया गया था। मेघालय में इसका हेडक्वार्टर है। ये डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस और नॉर्थ ईस्ट काउंसिल का एक जॉइंट वेंचर है। इसके तहत सैटेलाइट टेक्नोलॉजी का यूज़ करके नॉर्थ ईस्ट रीजन की डेवलपमेंट की जाती है, चाहे वो लैंड मैपिंग के लिए हो, अर्ली वार्निंग फ्लड्स के लिए हो या बाकी किसी चीज़ के लिए। तो गवर्नमेंट ने कहा है कि ये ऑर्गेनाइजेशन अब हेल्प करेगी बॉर्डर डिस्प्यूट सॉल्व करने में। तो इस आर्टिकल में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स दिए हुए हैं, जैसे पहले इसमें ये आर्टिकल में ये लिखा हुआ है कि सरकार ने कहा भी मैप्स का यूज़ होगा, इससे बॉर्डर डिस्प्यूट बड़ी जल्दी सॉल्व हो जाएंगे। बट फिर गवर्नमेंट ऑफिशियल्स ने कहा है कि सरकार ने ऐसा बोल तो दिया मंत्री जी ने कि ये कर लो वो कर लो, बट प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है, क्योंकि जो रीज़न मैंने यहाँ पे लिखा है कि जैसे मान लो कोई इलाका है और धीरे धीरे ब्रिटिशर्स ने अलग अलग नोटिफिकेशंस निकाल के ये इलाका कभी किसी को कभी किसी को दिया, यहाँ पे बॉर्डर्स क्रिएट कर दी, तो अलग अलग स्टेट्स डिस्प्यूट करते हैं कि भी हम तो 1875 वाली नोटिफिकेशन मानेंगे, 1986 वाली नोटिफिकेशन नहीं मानेंगे वगैरह वगैरह, ये एरिया हमारा है, वो वाली बात है, ठीक है ना। एरिया यहाँ पे कैसा दिखता है आकाश से वो डिस्प्यूट नहीं है, डिस्प्यूट ये है कि इस पर हक किसका होना चाहिए। बाकी ये कुछ लिंक्स हैं, इनको आप क्लिक करके पढ़ सकते हो। जैसे कि रिसेंटली अरुणाचल और असम ने काफ़ी हद तक अपने डिस्प्यूट्स कम कर दिए हैं थ्रू नामसाई डिक्लेरेशन। तो एग्जाम में सिंपली Prelims में आएगा कि नामसाई डिक्लेरेशन क्या है, या मेंस में आ जाएगा कि नामसाई डिक्लेरेशन एक अच्छी पहल है बट ये सफिशिएंट नहीं है, इसमें और काम किया जा सकता है। तो आप सिंपली लिखोगे कि हाँ भी Inter-State Border Disputes बहुत सीरियस इशू है, कई पुलिसमैन भी इसमें मर चुके हैं, अक्सर कैजुअलिटीज़ हो जाती हैं, तो किसी रीजन में, नॉर्थ ईस्ट रीजन में प्रॉपर पीस रहे उसके लिए हम और स्टेप्स ले सकते हैं, जैसे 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 कि यहाँ पे सारे स्टेप्स लिखे हुए हैं। तो इसलिए Prelims और मेंस में दोनों तरह से आप इन करंट अफेयर्स का यूज़ कर सकते हैं।